से बाड़े श्टोर में धरा को लगा है सद्वा और अब घर वाले कुछ ऐसा करने वाले हैं ताकि धरा की खुशियां वापस लाई जा सके आने वाल एपिजोड में कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है कि वापस से आती है धरा लेकिन वो अपना बिल्कुल भी खयाल नहीं रख सकती है और वोस अपने देखते नजराती ही और तैयार करते नजराती हैं शोपिंग उपिंग करके हैं तो दूसरी दर अब देखने को मिलता है कि शिवा और रावी काफी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और धरा की इस आलत के लिए घर वाले काफी जाधा तूड़ के और यहां देखने को मिलता है कि अब शिवा और रावी के बीच में नस्दी क्यां बढ़ेगी क्योंकि अब शिवा बुरी तरह से तूट चुका है और धरा की आलत देकर बहुती जादा परेशान है जिसके लिए अब रावी बनेगी सहारा और इन दोनों के बीच में नस्दी क्यां बढ़ते दिखाई देगी वहीं धरा को अब धरा ना कुछ खा रही हैं पीरे और ना कुछ भी अपना ध्यान नहीं रख रही है और इसलिए घरवाले उसे खाला खिलाने के लिए आधी राथ में मस्ती करते दिखेंगे और एक दूसरे के साथ खाना खाते नजराएंगे जिसके बाद दी आहाँ पर कोई भी रियक्शन उसका नहीं आता है वो चुप चाप से वहाँ पर उस कमरे से सांती से निकाल लेती है ये हालत देखकर बूरी तरह से घरवाले परेशान हो चुके हैं और अब धरा जब गुस्सा फूटे गां तब वो इस तरह से फूटे गां की गोंभी और सभी घरवाले शोग्ड हो जाएंगे और सुमन भी उसे थपड़ बार देती है कि तुम्हें ये डिसिजन अकेले लेने का फैसला मैंने कहा था ना मत लो दरा से एक पार तो पूछ लेते वहीं दरा अब यहां पर उस पर इलजाम लगाते नज़राएगी मेरे बच्चे के कातिल तो तुम ही हो और वो अब गोतम के और धरा के बीच में काफी कुछ तमाशा हो चुका है धरा को एक हेल्थ के लिए ही कि गोतम ने ये बात चुपाई थी लेकिन अब घरवालों को किसी को ये समझ नहीं आ रहा है इसलिए गोतम पर सारा इलजाम लग चुका है और गोतम अलग थलग पड़ चुका और इसी बात का नेता फाइदा उठाएगी लेकिन रावी ऐसा होने नहीं देगी और गोतम को समझाएगी कि धरा को से माफी मांगे और दूसरे तरफ यही बात अब शिवा को समझ में आएगी वो भी रावी से माफी मांगते नजर आएगा यानि कि घर की खुशियों के जिम्यदारी अब रावी उठाएगी और रावी अब पुरे परिवार को समालते नजर आएगी और पांडिया स्टोर को समालेगी रिशिता जहां पर उसकी भुवा की नजर है